इसका मतलब है 2007, 2006, 2006 में आपका जन्म हुआ, 2030 तक आप कितने साल की हो जाएंगी? 24, जब आप 24 साल की होंगी, तब भारत में हर किसी के गुजारे के लिए जितना पानी चाहिए, उसका सिर्फ 50 प्रतिशत ही रह जाएगा क्या आपको प्यासा रहना अच्छा लगता है? नहीं, मगर इसके शुरुवात हो चुकी है, नदियों का करीब 40 प्रतिशत पानी सूख चुका है और ऐसी आशंका है कि अगले 20 सालों में 60 प्रतिशत पानी सूख जाएगा कई नदियां, जो हजारों सालों से बहती आई हैं, अब सिर्फ बरसात में बहती है मैं 12 से 17 साल के उम्र तक हर दिन कावेरी नदी में 13 करता था 17 के उम्र में मैंने अपनी खुद की नाव बना कर कावेरी में 163 किलो मीटर की यात्रा 12-13 दिनों में की थी ये बड़ा ये शांदार अनुभव था लेकिन आज अगर आप कावेरी में जाकर नाव चलाने की कुशिश करेंगे तो आप चटानों में अटक जाएंगे क्योंकि उतना पानी नहीं बचा है हमें एक बात साफ साफ समझनी होगी लोग सोचते हैं कि पानी के कारण पेड है नहीं, पेडों के कारण पानी है ये बात आपको समझनी होगी तो इन नदियों में जान फूंकने के लिए हमें एक चीज़ करनी होगी हमें ये पक्ता करना होगा कि नदियों के दोनों तरफ कम से कम एक किलोमीटर की चोड़ाई में पेड ही पेड हो अगर वो सरकारी जमीन है तो वहाँ जंगल लगाए जाएं अगर वो किसी किसान की जमीन है तो वहाँ फलों और औशदियों के पेड या बगीचे लगाए जा सकते हैं इसका मतलब है कि हम सभी को ये पक्का करना होगा कि हम भोजन में कम से कम 30 प्रतिशत फल खाएं अगर हमारे भोजन का 30 प्रतिशत हिस्सा पेड़ों से आने वाले फल होंगे केवल तभी किसान फलों की खेती करके उसे हमें बेच सकते हैं तो हम ये सारी योजना तयार कर रहे हैं अपनी नदियों को बचाने के लिए क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूँ कि जब 100 साल बाद आप बूड़े हो जाएं हमारी नदिया तब भी वैसे ही बहती रहें जैसे मेरे बच्पन में बहती थी मैं चाहता हूँ कि आप ये देख सकें अगर ऐसा होना है तो हमें एक मस्बूत सरकारी नीती की जरूरत होगी सरकार नीती बनाने के लिए तयार है मगर हम सभी को मदद करनी होगी लोकतंद्र का क्या आर्थ है? हम सभी को मदद करनी होगी तभी वो ऐसा कर पाएंगे तो एक काम कीजिए हम लोग प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखेंगे आप स्कूल की तरफ से लिखें लेकिन आगर आप अपनी तरफ से भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं स्कूल की तरफ से जाने वाले पत्र में आप सभी अपने हस्ताक्षर कीजिए ठीक है? हम ये पत्रों उन पर दबाव डालने के लिए नहीं भेज रहे बल्कि उन्हें ये बताने के लिए कि वो इसके लिए जो भी काम करेंगे उसमें हम सभी उनके साथ है लोकतंत्र का यही मतलब है जब तक हम सभी उनकी मदद न करें क्या वो कोई उप्योगी चीज कर सकते हैं तो हमें उनकी मदद करनी होगी इसलिए नदी अभियान हम मदद करें तो मदद करने के लिए हम बात कर रहे हैं सिर्फ एक Missed Call देने की आपके पास फोन नहीं है आपके परिवार में किसके पास फोन है हाँ आपको ये पक्का करना है कि वो mist call दें आपको नंबर पता है? बताईए 800-009 800-009 क्या आप पक्का करेंगे कि आपके माता-पिता उनके दोस्त और उनके दोस्त हर कोई जो पानी पीता है वो mist call दें हम? आया ना? जो लोग पानी नहीं पीते, उन्हें हम छोड़ दें बाकि हर कोई जो पानी पीता है उससे नदी अभियान में मदद करनी चाहिए क्या हम ये काम पूरा करेंगे? ये काम ऐसे होगा? आपको एक नदी की तरह गरजना होगा? वरना एक सूखी नदी की तरह पूरे वेक से उमरती नदी की तरह का ये क्या हम ये काम पूरा करेंगे?